हेलो माइ फ्रेंड वेलकम बैक टो चैनल यूर वोचिंग जैसे फिफ्टिनार सो आज हम रिव्यू करने वाले हैं पलसर एंड वन फिफ्टी का सो फस्ली लेक में शो यू यू दा बाइक फ्रेंट से दिखने में तो कुछ कुछ आपको लएगी जैसे की इसकी आती अपाचे फ्रेंट से देख लो भाई कैसी है यह बाइक बिलकुल एंड एकको साथ दो सपचास के जैसे लगती है सो अभी तक जो रेडर थी सब सची दिखने में बाइक और सबसे कम सीजी में तो इस देखते तो आपको लगता है कि कहीं कि यह एम्टी 15 से इंस्पायर्ड है एंड इसमें फीचर्स की बात कर लें तो इसमें ABS मिलता है फ्रेंट में सिंगल चैनल एंड इसमें आपको 14.5 PS की पावरें 13.5 Nm का टौक देखने को मिल जाता है एंड बात कर लें टायर साइस की तो फ्रेंट में आपको 90-90-17 एंड रियर में आपको 120-80-17 शेशन का टायर देखने को मिल जाता है साथ साथ जिसका मैलेज होने वाला है वो होने वाला है 50 के आसपास अगर आप अच्छे चलाते हैं एंड हां इस बाइक में आपको सिंगल चैनल ABS की फैसलिटी देखने को मिल सकती है बाकी दिखने है बहुत जबरज़स लग रही है बाइक एंड अं चोबिस हजार रोगे तो उससाप साफ कोने सक्षिन बता सकते है कि प्राइस के साफ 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 के बाइक कैसे लिगी दिखने के साफ से इस बाइक इस तैन पलसर N150 में आपको दो कलर ओप्शन देखने को मिलेंगे इस परल मेटलिक बाइड एंड इस इबोनी बलेग एंड इस में आपको फाइव की फैसलिटी देखने को मिलेगी साथी साथ इसके अंदर आपको 14 लिटर का फिल्टेंग देखने को मिल जाता है इस बाइक का जो डारेक कॉम्पेटिशन बैठता है वो बैठता अपाचे आर्टीर वन सक्ष्टी एंड एस्पी बन सिस्टी के साथ स आप इसमें से किसी बाइक को कंशिर कर सकते हैं बाट अगर आपको नई बाइक लेनी है बिलको न्यू डिजाइन के साथ तो एन 150 आपके लिए बहुत अच्छी बाइक होने वाली है बट इतोड़ आपको महंगी पढ़ेगी लग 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 को समझ लीजिए डेड लाग क्र बुश्कर जाएगी है अन्रोड प्राइस वीडियो में बस इतना ही आप हमें कमेंट रिक्षन बता सकते हैं आज की हमारी वीडियो आपको कैसे लगी अगर अच्छी लेगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना हमारे चले को सब्स्राइब कर देना और प्लीज दू ट कर देना हमें प्लीज आपको कुड़arti अन्रोडी अच्छी लेगं और चान कको कर दो प्लीज वीडियो और प्लीजम कारे प्लीज़ स ví d Sindaco